आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, हमारे पास यह क्वेश्चन दे रखा है y equal to tan inverse a minus x upon one plus x square then dy by dx equal to। चलिए तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करना हम स्टार्ट करते हैं। उससे पहले यहाँ पे एक प्रॉपर्टी डिस्कस कर लेते हैं कि अगर हमारे पास दे रखा है y equal to f of g x, तो जब हम DIFFERENTIATION करेंगे y का तो हमारे पास हो जाएगा y डैश, और DIFFERENTIATION हमारे पास क्या होगा, एफ एक्स का DIFFERENTIATION f डैश एक्स, पर x की जगह यहाँ पे क्योंकि यहाँ पे जी एक्स है वैल्यू आ जाएगी अंदर जी एक्स की, इंटू यहाँ पे हो जाता है जी डैश एक्स। इस प्रॉपर्टी का हम यूज करेंगे क्योंकि जो y हमें दे रखा है वो हमें दे रखा है बराबर tan inverse a minus x upon one plus x square. तो यहाँ पे tan इनवर्स के अंदर a minus x upon one plus x square एक ऑलरेडी फंक्शन है, तो यहाँ पे हमको ये प्रॉपर्टी यूज करनी पड़ेगी। तो अब यहाँ पे dy by dx अगर हम निकालें तो सबसे पहले हमारे पास क्या आएगा, tan इनवर्स x का DIFFERENTIATION जो कि होता है हमारे पास one plus one plus one upon one plus x square, पर यहाँ पे एक्स स्क्वायर की जगह क्या आएगा, एक्स स्क्वायर की जगह यहाँ पे हमारे पास ये जो अंदर फंक्शन दे रखा है वो आ जाएगा, जो कि हमारे पास है a minus x upon one plus x square. अब यहाँ पे जो अंदर फंक्शन है उसका DIFFERENTIATION करें तो अगर ये देखें तो एक न्यूमरेटर बाय डिनोमिनेटर फॉर्म है, और इसका DIFFERENTIATION कैसे होता है, यहाँ पे हम जो डिनोमिनेटर होता है उसका स्क्वायर कर देते हैं और डिनोमिनेटर को हम यहाँ पे न्यूमरेटर में लिख लेते हैं एज कांस्टेंट, और न्यूमरेटर का DIFFERENTIATION जो कि यहाँ पे a माइनस एक्स का DIFFERENTIATION हमारे पास क्या हो जाएगा, a का DIFFERENTIATION तो होगा जीरो और x का DIFFERENTIATION हमें दे देगा वन, पर यहाँ पे माइनस साइन है तो यहाँ आ जाएगा माइनस वन माइनस यहाँ पे अब क्या हो जाएगा, यहाँ अब हम न्यूमरेटर को कांस्टेंट मानेंगे और डिनोमिनेटर का DIFFERENTIATION कर देंगे जो कि हो जाएगा वन प्लस एक्स स्क्वायर का DIFFERENTIATION जो कि हमारे पास हो जाएगा बराबर टू एक्स के, क्योंकि वन का जीरो और एक्स स्क्वायर का DIFFERENTIATION होता है टू एक्स। इसको अब हम फर्दर सॉल्व करेंगे, ये यहाँ पे इसका स्क्वायर है तो अब इसको हम फर्दर सॉल्व करेंगे तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा, ये हमारे पास हो जाएगा वन, यहाँ हमारे पास हो जाएगा वन, यहाँ अगर डिनोमिनेटर में हम वन प्लस एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर ले लें कॉमन तो यहाँ हमारे पास आ जाएगा वन प्लस एक्स स्क्वायर, और यहाँ हमारे पास क्या है, यहाँ हमारे पास है प्लस ए माइनस एक्स का होल स्क्वायर, और यहाँ हमारे पास क्या है, यहाँ हमारे पास हो जाएगा minus one minus x square, और यहाँ हमारे पास क्या हो जाएगा, यहाँ पे हमारे पास हो जाएगा minus two a x plus यहाँ पे हो जाएगा plus two a two x square upon यहाँ पे हमारे पास क्या हो जाएगा, अपॉन यहाँ पे हमारा हो जाएगा वन प्लस एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर। तो ये दोनों टर्म्स आपस में कैंसिल हो जाएगी, तो यहाँ हमारे पास क्या आ जाएगा, यहाँ हमारे पास आ जाएगा वन प्लस एक्स स्क्वायर क्या आ जाएगा, एक्स पावर फोर, यहाँ हमारे पास आ जाएगा टू एक्स स्क्वायर प्लस यहाँ हमारे पास आ जाएगा ए स्क्वायर प्लस यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा एक्स स्क्वायर, यहाँ आ जाएगा माइनस टू ए एक्स, और न्यूमरेटर में हमारे पास क्या आ जाएगा, न्यूमरेटर में हमारे पास यहाँ से आ जाएगा, यहाँ से ये माइनस एक्स स्क्वायर इस एक्स स्क्वायर को कैंसिल कर देगा, तो यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा x square minus one minus two a x हमारे पास आ जाएगा। तो नेक्स्ट स्टेप में अब यहाँ पे हम आगे बढ़ें तो हमारे पास क्या आ जाएगा, यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा x square minus one minus two a x upon हमारे पास क्या आ जाएगा, अपॉन हमारे पास यहाँ पे आ जाएगा one plus x power four three x square plus a square minus two a x, ये हमारे पास यहाँ पे आ जाएगा। सो ये जो हमारे पास रिजल्ट आया है यही हमारी final dy by dx की वैल्यू होगी। I hope this solution is helpful to you. Thanks for watching this video.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।